कृषि कानूनों के खिलाफ 2 महीने से आंदोलन कर रहे किसान संगठनों ने गणतंत्र दिवस के मौके पर ट्रैक्टर मार्च निकाला, लेकिन बीते दिन जो कुछ हुआ हुड़दंग से अधिक था। दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में हिंसा देखने को मिली, पुलिस प्रदर्शनकारियों में संघर्ष हुआ। हालांकि अब आंदोलन करने वाले किसान दावा कर रहे हैं कि उत्पात से उनका कोई लेना देना नहीं है, बल्कि आंदोलन में कुछ उपद्रवी घुस आए थे। अगर ट्रैक्टर मार्च से पहले किसान नेताओं के पुराने बयानों को देखें तो सभी ने पुलिस द्वारा तय रूट पर चलने, शांति से मार्च निकालने और फिर वापस प्रदर्शन पर पहुंचने की बात कही थी, लेकिन tractor parade के दौरान ऐसा कुछ नहीं हुआ। आइए आपको बताते हैं tractor parade से पहले किस किसान नेता ने क्या कहा। योगेंद्र यादव ने 17 जनवरी को कहा, tractor parade को शांतिपूर्ण ढंग से किया जाएगा। इस दौरान लोग कोई भी हथियार ना लाएं, हिंसा या भड़काऊ भाषण का प्रयोग ना करें। राकेश टिकैत ने 20 जनवरी को कहा, हम लॉ एंड ऑर्डर को खत्म नहीं कर रहे, हमारी भी सुरक्षा की जिम्मेदारी है। उस दिन क्यों हिंसा होगी, हिंसा का सवाल ही नहीं उठता। दर्शन पाल सिंह ने 25 जनवरी को कहा, tractor parade के दौरान अनुशासन का पालन करें, सभी को धीरे धीरे ही ट्रैक्टर चलाना है, कोई भी किसी तरह का स्टंट ना करे, इसको शांतिपूर्ण तरीके से आगे बढ़ाएं, तभी इसको दुनिया में माना जाएगा। और अगर इस दौरान कुछ होता है फिर हमारे लिए चिंता की बात होगी। गुरनाम सिंह चढूनी ने 25 जनवरी को कहा, सभी किसानों को रूट का पालन करना होगा, तय रूट पर ही निकलें और शांतिपूर्ण तरीके से आगे बढ़ें। बलवीर सिंह राजेवाल ने 25 जनवरी को कहा, किसान tractor parade को लेकर शांति ही बरतें और जैसे आंदोलन शांति के साथ चला है वैसे ही परेड को चलाया जाएगा। अब आपको बताते हैं 26 जनवरी के बवाल के बाद क्या-क्या बयान सामने आया। गणतंत्र दिवस के मौके पर दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में tractor parade के दौरान हिंसा हुई। आईटीओ, लाल किले, नंगलोई समेत कई इलाकों में दिल्ली पुलिस प्रदर्शनकारियों के बीच भीषण संघर्ष भी हुआ। किसान संगठनों ने इस पूरे बवाल से अपना पल्ला झाड़ने की कोशिश की। गणतंत्र दिवस पर हुई हिंसा के बाद किसने क्या कहा, चलिए नजर डालते हैं। राकेश टिकैत, सभी ट्रैक्टरों की जिम्मेदारी उनकी है। दिल्ली पुलिस ने तय रूट पर भी बैरिकेड्स लगाए थे, इसलिए जिन्हें दिल्ली का रूट नहीं पता था वो किसान गलत तरफ ट्रैक्टर ले गए। लाल किले पर झंडा फहराने में उनका हाथ नहीं है। दीप सिद्धू जैसे लोगों ने किसानों को भड़काने का काम किया है।
पूरे ट्रैक्टरों की, पूरे किसानों की मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, मेरे कहने से आए हुए।
लेकिन क्या हुआ, क्या पुलिस प्रशासन ने उनको रूट ठीक दिए? क्या यहाँ पे रूट उनको जो रूट पुलिस ने दिया, जो दिया, क्या रूट दिया, कोई क्लियर करा? जहाँ पे उनने रूट दिया और पक्का मोर्चा लगाया, वो पक्का मोर्चा लगाया और दिल्ली जाने का रास्ता दिया प्रशासन ने, उसकी जांच होनी चाहिए। तिरंगा वो झंडा किसने लगाया लाल किले में?
संयुक्त किसान मोर्चा tractor parade के दौरान जो हिंसा हुई है उसका किसान मोर्चा से कोई संबंध नहीं है। कई उपद्रवी परेड में घुस आए और हिंसा की। काफी लोग उनके बहकावे में आकर अलग अलग जगहों पर ट्रैक्टर ले गए। योगेंद्र यादव, जिन लोगों ने हिंसा की है और लाल किले पर झंडा फहराया है उनका हमारे संगठन से लेना देना नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जो पहले से ही अलग रुख अपनाए हुए थे और लाल किले तक जाने की बात कर रहे थे। जिन्होंने कानून अपने हाथ में लिया उन पर एक्शन होना चाहिए। इसके अलावा दीप सिद्धू जैसे लोग लगातार किसान नेताओं के खिलाफ थे, वो युवाओं को बरगलाने में लगे थे।
साथियों, मैं यहाँ शाहजहांपुर की परेड के बीच में हूँ, लेकिन ये अपील कर रहा हूं मैं शाहजहांपुर के बारे में नहीं, यहाँ तो व्यवस्थित तरीके से अनुशासित तरीके से चल रही है। जो रिपोर्ट आ रहे हैं, टीवी पे चल रहे हैं, पुलिस की तरफ से इंफॉर्मेशन आ रही है, उससे पता लग रहा है कि 3-4 जगह पे बैरिकेड टूट गए हैं, किसान दिल्ली के दूसरे इलाकों में आ गए हैं। मैं एक अपील करना चाहता हूं, एक सूचना देना चाहता हूं। सूचना ये है, मेरी सूचना के हिसाब से अब तक कोई लाठीचार्ज नहीं हुआ है, गोली वगैरह का कोई सवाल नहीं है। ये रूमर्स हैं, अफवाह है, अफवाह पे बिल्कुल ध्यान मत दीजिए, अफवाह से बहुत नुकसान हो जाता है। और अपील ये है कि जो साथी जिस रूट पर चल रहे हैं, संयुक्त किसान मोर्चा ने जो रूट तय किया है उसी पर रहिए, उससे अलग होने का कोई फायदा नहीं है।
अब बात करते हैं दिल्ली में हुई हिंसा की। दरअसल दिल्ली में किसान संगठनों ने ट्रैक्टर परेड निकालने की इजाज़त मांगी थी। दिल्ली पुलिस ने कुछ निश्चित रूट तय कर दिया था और दोपहर 12 बजे से 5 बजे तक का वक्त दिया था। हालांकि मंगलवार को सुबह 8 बजे से ही काफ़ी जगहों पर किसानों ने बैरिकेड तोड़कर दिल्ली में घुसने की कोशिश की। उसी के बाद ही दिल्ली में जगह जगह हिंसा शुरू हुई। दिल्ली के ITO, Nangloi, Singhu border, Tikri समेत अन्य कुछ इलाकों में पुलिस किसानों में संघर्ष हुआ।